दूसरों की सलाह से सिर्फ रास्ते मिला करते हैं, अगर मंजिल पानी है तो मेहनत खुद की करनी पड़ेगी। नमस्कार, मैं अभिनय आप सबका अभिनय में इस पे स्वागत करता हूँ। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। आज की क्लास थोड़ा सा लेट होगी, मैंने आपको बताया था कि कुछ इश्यू है, लेकिन हम अब पूरे उत्साह और उमंग के साथ पढ़ेंगे, पूरी एनर्जी के साथ पढ़ेंगे। जीवन में मैं हमेशा से एक बात कहता आया हूं कि आत्मचिंतन, इंट्रोस्पेक्शन लाइफ में बहुत जरूरी है। हम सब मैक्सिमम लोग लाइफ में एक ना एक पॉइंट पे आके खड़े हो जाते हैं जहां से हमें यह समझ नहीं आता कि अब आगे मंजिल मिलने वाली है या यू टर्न लेना बनता है। चाहे वो रिलेशनशिप हो, चाहे वो जीवन के किसी भी पड़ाव पर हो, चाहे हम बिजनेसमैन हैं, चाहे हम क्रिकेटर हैं, चाहे हम विराट कोहली हैं, चाहे हम कोई भी हैं। मैं लगातार 2012 से पढ़ा रहा था, मेरा सपना खुद के सपनों को हकीकत में बदलना था। लेकिन 2015 तक लगातार चार साल मेहनत करने के बाद मुझे ऐसा लगा कि मैं इतना कुछ पढ़ाने के बाद भी क्यों वो किक मुझे नहीं मिल पा रही है अपनी लाइफ में, क्या मैं गलतियां कर रहा हूं, क्या मुझे सुधार की जरूरत है। और उस चीज को इंट्रोस्पेक्ट करने के लिए मैंने चार महीने के लिए सरकारी नौकरी ज्वाइन कर ली, जबकि सरकारी नौकरी ज्वाइन करना उस वक्त मेरे जीवन का उद्देश्य कतई नहीं था। मैं तो ये चाहता था कि मैं ये देख पाऊं कि मेरी कमियां कहां हैं। मैं हमेशा लोगों को कहता हूं, आज आप देखते होंगे आपके जीवन में भी घर, परिवार, रिश्तेदार में कितने सारे ऐसे लोग हैं जो कभी गलतियां करके ये तक नहीं सोचते कि उन्होंने किसी को हर्ट किया है, उन्होंने गलत किया है, या वो कभी सॉरी बोलना नहीं जानते। लाइफ में सॉरी सिर्फ दूसरों को नहीं बोला जाता। हम जब खुद से ये देखते हैं कि शायद मैं गलतियां कर रहा हूं, मैं वो चीजें कर रहा हूं जिनसे मैं सफल नहीं हो सकता, अब मुझे सच में आत्मचिंतन की जरूरत है। आत्मचिंतन हमें हमारी कमियों और अच्छाइयों में आभास कराता है। वो हमें बताता है कि हम यहां गलत हैं, यहां हमारे एफर्ट में कमी है। हम सिर्फ आज फल की चिंता करते हैं। जिस दिन हमारा एफर्ट हंड्रेड परसेंट हो जाए, जिस दिन हम अपनी नजरों में ये लगे कि मैंने सब कुछ वो किया जो जरूरी था, तो अगर कोई चीज हासिल भी नहीं होगी तो भी हमें दुख नहीं होगा। दुख तभी है जब हमारे एफर्ट में कमी है, जब हमारे प्रयास में कमी है, तभी सुख के आवास में कमी है। इंट्रोस्पेक्शन बहुत जरूरी है लाइफ में। आज हम इंग्लिश पढ़ते हैं, वोकैब के लिए हम इंट्रोस्पेक्शन पढ़ लेते हैं कि इंट्रोस्पेक्शन का मतलब क्या होता है, बट हम ये सच नहीं जान पाते कि ये लाइफ में कितना इंपॉर्टेंट है। आज कितने सारे बच्चे मॉक में 150 नंबर पे अटक गए हैं, 130 नंबर पे अटक गए हैं, और उनको इतना समझ नहीं आ रहा कि अब वो क्या नया करें जिससे कि वो 170, 180 तक पहुंच पाए। या कितने तो ऐसे बच्चे हैं जो इस दिशा में सोचना ही नहीं चाहते। कितने ऐसे बच्चे हैं जिनके पास अभी कोई तीन महीने की प्लानिंग ही नहीं है, उनको नहीं पता उनको क्या करना है। बस आप उनसे पूछोगे कि क्या करना है तो हर कोई ये कहना जानता है मुझे आईएएस बनना है, कोई कहता है मुझे जीएसटी इंस्पेक्टर बनना है, कोई कहता है मुझे इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बनना है। लेकिन उस बनने के लिए आप कर क्या रहे हैं?
मुद्दा इज़ दैट कि आप उस बनने के लिए कर क्या रहे हैं, या फिर जो आप कर रहे हैं क्या उसका आउटपुट आ रहा है? क्या आप एक दिन पता करेंगे सीधे सीधे कि आप पेपर में रिजल्ट आया और आप फेल कर गए और खुद और दुनिया को हर्ट करेंगे? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। आपको जीवन में हर दिन, हर वीक ये एनालिसिस करना पड़ेगा, ये इवेल्युएशन करना पड़ेगा। बैठकर एकांत में, आप में से कितने लोग हैं जो एकांत में बैठकर सोचते हैं कि वो जो जीवन में कर रहे हैं वो वाकई में सही है? कितने लोग आप में से सोचते हैं? मैं समझता हूं कि 10-5% लोग ऐसे होंगे जो सही मायने में ये सोचते हैं कि मैं जो लाइफ में कर रहा हूं वो सही नहीं है, मुझे सिलेक्शन लेने के लिए इतना पर्याप्त नहीं है, या मैं अपने किसी रिलेशनशिप में हूं तो क्या मैं वैसा व्यवहार रख पा रहा हूं जिससे ये रिलेशनशिप परमानेंट हो पाए? नहीं, हम short time entertainment, short time खुशी के पीछे पड़े हुए हैं। जो लोग बहुत छोटे विजन के साथ चलते हैं, जिनको बहुत नजदीकी खुशियां या नजदीकी लाभ देखते हैं, वो जीवन में कभी भी परमानेंटली सक्सेस नहीं हो पाते। जैसे कहते हैं ना कि attraction is the temporary love, तो या तो अट्रैक्शन कर लीजिए, कुछ दिन चलेगा, खत्म हो जाएगा, but love is the permanent attraction, या फिर परमानेंट अट्रैक्शन कर लीजिए। दोनों चीजें आपके हाथ में, आपको करना क्या है लाइफ में। क्या आप शॉर्ट टर्म खुशी के लिए अपने भविष्य को खराब करेंगे, या फिर अपने भविष्य को बनाने के लिए अभी आप शॉर्ट टर्म तपस्या करेंगे, या थोड़ा बहुत दुख भी झेलना पड़ेगा तो झेलेंगे। हर एक इंसान ने झेला है, ऐसा कोई इंसान नहीं है जिसने जीवन के किसी एक पड़ाव पे परेशानियां ना झेली हों। हर एक इंसान झेलता है। जरूरत है या आत्मचिंतन की। अगर आप कोई स्टार्टअप चला रहे हैं, अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं होता कि आज आपको सीधे पता चलेगा, एक साल बाद आपके सीए ने बताया कि आपको 1500 करोड़ लॉस हो गया। आपको पल पल पे ये इवेल्युएशन या आकलन करना पड़ेगा कि हमारी कंपनी सही दिशा में नहीं जा रही। हम आज इस चीज के ऊपर हावी हो गए हैं कि मुझे इस कंपनी को एक्वायर करना है। आप आज बिजनेस में भी या एडटेक इंडस्ट्री में भी देख रहे होंगे, मुझे इस बिजनेस को एक्वायर करना है। हमें लगता है कि acquisition is the successful business, जबकि ऐसा नहीं है। मैं ये कहता हूं कि अगर आपको ये लगता है कि किसी कंपनी, कोई कंपनी बहुत अच्छा कर रही है, तो हम उसकी कैरेक्टरिस्टिक एक्वायर कर सकते हैं। मैं लोगों की अच्छाइयां एक्वायर करनी है, लोगों को एक्वायर नहीं करना। हम सब कुछ नहीं कर सकते। हम अपने घर में कोई, अगर मैं आपके लिए आदर्श हूं तो आप अपने घर में अभिनय शर्मा नहीं ला सकते, बट आप अभिनय शर्मा खुद बन सकते हैं। आप उसकी अच्छी क्वालिटी, उसकी अच्छी चीजों को सीख करके, उससे गणित सीख करके आप भी अपने जीवन को बना सकते हैं। आपको अपना जीवन मेरे जैसा बनाने के लिए गणित आना जरूरी है, ना कि मुझे लाना जरूरी है अपने जीवन में। नहीं, कितने लोगों के पास मैं जा पाऊं। तो आज लोगों की फेल होने की वजह यही है कि वो समय पे सोच नहीं रहे कि वो जिस दिशा में जा रहे हैं क्या ये लोगों को पसंद आ रहा है।
हम लोगों के हिसाब से अपने प्रोडक्ट को नहीं बना पा रहे। आपके सेंस में कहूँ तो जितनी तैयारी की ज़रूरत है एसएससी के हिसाब से हम उतने अपने आप को तैयार नहीं कर पा रहे। तो आज आप सबको सौगंध है किसकी? जिसको आप सबसे ज़्यादा चाहते हैं कि आज अपने जीवन में चल रही चीज़ों का आत्मचिंतन ज़रूर करें कि जो चीज़ें आपके जीवन में चल रही हैं, क्या वो आपको सफलता तक ले जा पाएँगी? क्या आप जिन चीज़ों में समय खराब कर रहे हैं, पूरे दिन रील, शॉर्ट्स ये सब देख के, क्या इससे जीवन सही दिशा में आगे बढ़ पाएगा? देखिए, यहाँ हर आदमी अपने फ़ायदे की तरफ़ है। आज मैं अगर बात करूँ कि Abhinay sir clips, Abhinay fan club, जितने भी लोग क्लिप्स बना बना के डाल रहे हैं और व्यू कमा रहे हैं, उनसे उनका फ़ायदा है, आपका नहीं। मानते हैं नहीं? एक लिमिट तक एंटरटेनमेंट, एक लिमिट तक रील शॉर्ट ज़रूरी थे, बट ये नशा बन गया है जीवन का। ये क्या बन गया? नशा बन गया है। हम इसमें घुसते चले जा रहे हैं, घुसते चले जा रहे हैं। जीवन का कितना बहुमूल्य समय, कितना कीमती समय जिसे हम अपने जीवन को बनाने में लगा सकते थे, वो हमने सिर्फ़ यूट्यूब, इंस्टाग्राम और सोशल मीडिया की दुनिया में गुजार दिया। क्या इन कर्मों से आपके सुनहरे जीवन की इबादत लिखी जा सकती है? कतई नहीं। आज मैं अगर यूट्यूब पे पढ़ा रहा हूँ, बिना एफर्ट के जीवन में कुछ नहीं होता, मैं आपको बता दूँ, कोई कुछ नहीं पा सकता। आज लोग ये सोचते हैं, आज लोगों का जो इंटेंशन है वो सिर्फ़ इतना रह गया है कि मैं वायरल हो जाऊँ, मैं फ़ेमस हो जाऊँ। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, एक आर्मी वाला बच्चा वायरल हुआ था, अभी उसके जीवन की क्या स्थिति है? एक सुशील जिसने पाँच करोड़ रुपए जीते थे केबीसी में, आज उसके जीवन की क्या स्थिति है? क्या सिर्फ़ शॉर्ट टर्म के लिए वायरल होके परमानेंट जीवन की खुशियाँ लाई जा सकती हैं? बिल्कुल भी नहीं। ऐसा बहुत लोग कर रहे हैं। आज हमारे आपके बीच में ही एक सर हैं, आप सब जानते हो, धांसू सर, वो भी गणित पढ़ाते हैं, लेकिन उन्होंने गणित पढ़ाने से ज़्यादा फोकस इस चीज़ पे करा कि मैं वायरल हो जाऊँ। और वो वायरल गणित पढ़ाने के लिए नहीं हुए, अपनी आदतों की वजह से हुए, अपने स्टाइल की वजह से हुए। तो लोगों ने उनको गणित में पसंद नहीं किया, क्योंकि मेरा यह मानना है कि जानना काफ़ी नहीं है। जानते तो लोग दीपक कलाल को भी हैं, जानते तो लोग राखी सावंत को भी हैं, क्या कोई मूवी में काम देता है उनको? नहीं देता, क्योंकि उनके अंदर वो क्वालिटी नहीं है जिसके लिए वो जानी जाती है। तो आज के दौर में सिर्फ़ जानना ज़रूरी नहीं है, आप भी इस चीज़ के पीछे मत भागिए। मैं उन सर से भी ये रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर वो केवल और केवल कंटेंट पे फोकस कर लें, पढ़ाने पे फोकस कर लें, सिर्फ़ इस चीज़ पे फोकस कर लें कि मुझे बेहतर से बेहतर पढ़ाना है। हमने क्या किया? अगर मैं भी अपनी बात करूँ तो मैं 2017 से फ्री पढ़ा रहा हूँ, 2017 से मुझे यूट्यूब पे पढ़ाते हुए हो गए। पर मेरी एक्सपेक्टेशन यही है कि बच्चे नौकरी से लग जाएँ। अगर मैं अच्छा पढ़ाता हूँ, अच्छी चीज़ें करता हूँ, तो सत्रह लोग मुझे नौकरी देने वाले हैं। आप बताओ, आप भी जानते हो इस बात को। इससे मेरे फ्री पढ़ाने का, यूट्यूब पे पढ़ाने का कोई ताल्लुकात नहीं है।
और मैं कहता हूँ कि बच्चों ने उनको बहुत अप्रिसिएशन दिया बच्चों ने अप्रिसिएशन में कहीं कमी नहीं छोड़ी। आप देख लो, क्या बच्चों ने उन्हें कम अप्रिसिएशन दिया है? फरवरी में, आज हमारी टीम ने बताया, फरवरी में उनके एक लाख सब्सक्राइबर हुए, उसके बाद अभी दो महीने नहीं हुए, ढाई लाख लोगों ने उनको ज्वाइन किया। लेकिन सिर्फ़ ज्वाइन से बात नहीं बनेगी, आपको लोगों को पढ़ाना पड़ेगा। लोग एक बार आएँगे, एक बार देखेंगे, लेकिन दोबारा तब आएँगे जब आप कुछ बेहतर दे रहे हो। कल मैंने उनका वीडियो देखा, मैं खुद इतना इमोशनल हो गया। मैंने ट्राई भी किया कि मैं उनका नंबर निकाल के उनको पूछूँ कि हम उनके लिए क्या मदद कर सकते हैं, क्योंकि मैं इतने सारे लोगों को जानता हूँ तो मैं कहीं भी ये कहूँगा कि हाँ भाई ये गणित पढ़ाते हैं, अच्छे शिक्षक हैं, इनको आसानी से काम मिलेगा। लेकिन उसके लिए गणित पढ़ाना पड़ेगा, उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी कंटेंट पे। सारा खेल तो ये है ना कि आप पढ़ा क्या रहे हैं, मुद्दा is that. लोग आपको कितने देखते हैं मायने नहीं रखता। हमने भी जब यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया, हजार पाँच सौ लोग देखते थे, लेकिन मेहनत करके, वो कड़ियाँ जोड़ के, पांच पांच छह छह घंटे मेहनत करके, आज आपने मुझे बताया कि अभी कुछ महीने पहले उन्होंने पाँच हजार बच्चों का बैच बनाया, ऑफलाइन उन्होंने पाँच हजार बच्चों को एडमिशन कराया। तो मैं बच्चों से भी ये गुजारिश करता हूँ कि आप अगर कोई शिक्षक अच्छा करता है तो उसको सपोर्ट करिए, और अगर आपको लगता है कि शिक्षक में ये कमी है तो उसको बताइए कि गुरुजी आप यहाँ पे लैक कर रहे हो, आप वो चीजें नहीं लेके आ पा रहे कंटेंट में जो बाकी में जरूरी है। देखिए बच्चों की मजबूरी है। आज आप में से नब्बे परसेंट बच्चे वो हैं जिनके पिताजी पांच सौ रुपए डेली कमा रहे हैं और उससे घर का खर्चा चल रहा है। अगर आज एक सदस्य घर का बीमार हो जाए तो पिताजी के चेहरे की तितली उड़ जाती है कि इसका इलाज कैसे होगा। मेरे यूट्यूब पे A to Z quant two point zero लाने की वजह यही थी कि बच्चों को मैथ्स में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है। जीएस वो नोट से पढ़ सकते हैं, इंग्लिश नोट से पढ़ सकते हैं, रीजनिंग प्रैक्टिस से सीख सकते हैं, लेकिन गणित सबसे जरूरी है। उसके लिए मैं आया। मैं आज जिस स्थिति में हूँ, मैं नहीं भी पढ़ा हूँ तो चलेगा, ठीक है, बट मुझे ऐसा लगता है कि नहीं, मुझे उन बच्चों के बारे में भी सोचना है जो मिशन मेरा आज से चार साल पहले था। 2017 में मैं जो सोचता था कि मुझे बच्चों के लिए कुछ करना है, आज भी मैं उसी मिशन पे हूँ। आप बताओ मैंने कभी आके ये कहा हो कि नहीं ये कंपलसरी है, ये जरूरी है? मुझे ऐसा लगता है कि अगर अपने काम पे ईमानदारी से फोकस किया जाएगा, अपने कंटेंट को ईमानदारी से पढ़ाया जाएगा तो शायद सब कुछ अच्छा है। हजार लोग नौकरी देने के लिए खड़े, लेकिन मेहनत करनी पड़ेगी। सिर्फ इस चीज से काम नहीं चलेगा कि मैं आज वायरल हो जाऊँ। वायरल होना is not the permanent solution, this is all are temporary solution. ये सब टेम्परेरी सॉल्यूशन है। आप एक बार लोगों के बीच में अपनी पहचान बनाकर तो देखो, सत्रह रास्ते आपको बिजनेस के नजर आएँगे, सत्रह रास्ते आपको लोग नौकरी देने के लिए खड़े होंगे, लेकिन मेहनत करनी पड़ेगी, जी जान लगाना पड़ेगा।
फिर भी हमारी टीम का नंबर हम हमेशा देते हैं नीचे, सबको पता है। अगर आप उन सर तक पहुँच सकते हैं तो हमारी टीम का नंबर दो, मैं डायरेक्ट बात करूँगा। और जितनी भी संभव बेस्ट पॉसिबल चीज़ें हो सकती हैं वो करेंगे। एक शिक्षक एक शिक्षक के अगर काम नहीं आएगा, लेकिन उसके लिए उनको भी ये कमिटमेंट देना पड़ेगा, हमें भी और बच्चों को भी, कि मैं शिद्दत से पढ़ाऊँगा। I will not do any experiment आज आप देखो, मैं ऐसे काफ़ी शिक्षकों को जानता हूँ, पहले यहाँ पढ़ाते थे, खुद उनकी ही बात कर लें, फिर वहाँ पढ़ाते थे, फिर वहाँ पढ़ाते थे। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा क्यों हुआ? आपको बार बार जगह क्यों बदलनी पड़ी? क्योंकि आपने आत्मचिंतन नहीं किया, आपने इंट्रोस्पेक्शन नहीं किया कि जो आप कर रहे हो उसके पीछे की सच्चाई क्या है। आप ये करना भूल गए, क्योंकि ये दुनिया है। मैं आपको बताता हूँ, आज यहाँ पे कोई किसी को कुछ नहीं देने के लिए बैठा है। यहाँ लोग भीख में दस रुपए देने के लिए दस बार सोचते हैं। यहाँ सब कुछ लौटता है, ज़िंदगी किसी को कुछ देती नहीं है, सिर्फ़ लौटाती है। जो आप ज़िंदगी को दोगे वो आपको वापस मिलेगा, जो आप बच्चों को दोगे वो आपको वापस मिलेगा। सब कुछ यहाँ वापस मिलने का खेल है। यहाँ कुछ नहीं मिलता। लोग कहते हैं प्यार मिलता है, कुछ नहीं मिलता, पहले देना पड़ता है फिर मिलता है। यहाँ इज़्ज़त और सम्मान कमाने के लिए भी अच्छा व्यवहार रखना पड़ता है। कोई फ्री में किसी को कुछ नहीं देता। मानते हैं कि नहीं मानते? तो अच्छा करते रहिए। जितने भी शिक्षक हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जितने भी लोग देख रहे हैं, कि मैं इस बात की गारंटी ले सकता हूं, आपके सामने जीता जागता उदाहरण है कि अगर ईमानदारी से, सच्ची शिद्दत से बच्चों के साथ सच में वो काम किया जाएगा तो आपको जीवन में आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक पाएगा, लेकिन शिद्दत लगानी पड़ेगी। उनके लिए मन में ये नहीं कि मैं ये धोखा इनके साथ कर दूँ, मैं ये प्लानिंग इनके साथ कर दूँ, बहुत कोमल हृदय है इनका, ये सब बेरोजगार हैं, बहुत इमोशंस इनके टूटे हुए हैं, हर कदम पे ये धोखा खा के बैठे हैं, बहुत मुश्किल से यकीन कर पाते हैं, तो इनका यकीन।